dusaro ki bahuye badi layak hoti hain। अरे प्रीति, यह कोना साफ नहीं किया क्या? यहाँ मिट्टी मिट्टी हो रही है। कमला देवी ने कड़क आवाज़ में अपनी बहू से कहा। प्रीति ने आटे से सने हाथ लिए हुए बाहर आकर कहा, मैं रोटी बनाकर साफ करती हूँ। कमला देवी मोबाइल चलाते हुए बोली, किशोरी बुआ की बहू विधि पूरा घर चमका के रखती है, उसका घर शीशे की तरह चमकता है। प्रीति बिना कुछ बोले रोटियां बनाने लगी। दोपहर को प्रीति के ससुर जी खाना खाने आए। प्रीति खाना देने लगी पर पानी देना भूल गई। सामने ही सासू माँ बैठी थी। ससुर जी ने बोला, पानी दो। सासू माँ ने तबाक से ये बोल दी, प्रीति खाने के साथ पानी भी दे दिया करो, चाचा जी की बहू खाने से पहले पानी दे देती है। प्रीति ने बोला कि मम्मी जी आगे से ध्यान रखूंगी। अगले दिन रोहित नहा कर निकला और उसने बाथरूम को ऐसे ही गीला छोड़ दिया। कमला देवी ने तुरंत अपनी बहू से कहा, रोहित के निकलने के बाद कपड़े से बाथरूम को, टाइल्स को साफ कर दिया करो। बड़े मामा जी की बहू दीपिका का बाथरूम सूखा रहता है, गीले बाथरूम से राहु खराब हो जाता है। प्रीति ने बोला, मम्मी जी अभी तो रोहित जी का टिफ़िन तैयार कर रही हूँ, इसके बाद साफ कर दूंगी। रोहित के चले जाने के बाद कमला देवी और प्रीति बैठकर बातें कर रहे थे। तभी बातों बातों में कमला देवी ने बोला, अशोक मौसा जी की बहू पूरे घर का ख्याल रखती है, पूरे घर को संभाल लिया है, मौसी जी आराम से घूमती हैं, कोई टेंशन नहीं है। प्रीति बोली, आरती भाभी की शादी को भी पंद्रह साल हो गए हैं, आप भी पापा जी के साथ पास वाले पार्क में चली जाया कीजिए, आपके घूमने से भी आपका घूमना भी हो जाएगा और पापा से दो चार बातें भी हो जाया करेगी। तभी कमला देवी ने तबाक से बोला, ना बाबा ना, मेरे बस की नहीं है, मेरे घुटने में दर्द रहता है और बच्चे वहाँ क्रिकेट खेलते रहते हैं, अगर घुटने में गेंद लग गई और बिस्तर पकड़ लिया तो मेरी सेवा कौन करेगा, मेरी किस्मत बहन जैसी थोड़ी ना है। दो दिन बाद प्रीति को अपने सूट सिलवाने के लिए टेलर के पास जाना था। उसने अपनी सासू माँ से टेलर वाले के पास जाने की बात कही। कमला देवी ने तबाक से बोला, अरे सामने वाली की बहू तो खुद ही अपना हाथ से ब्लाउज और सूट सिलती है, अपने हाथ से कितना भी डिजाइन बना लो और कभी भी बनाकर पहन लो। प्रीति ने बोला, मम्मी जी सूट तो मैं भी सिल लेती हूँ, पर यह कपड़ा थोड़ा रेशमी है और रेशम के कपड़े की फिटिंग जल्दी से नहीं आती है।
बहुत सरकता है, इसलिए मैं टेलर से सिलवाना चाहती हूँ और मेरे पास अभी टाइम भी नहीं है। दिवाली होकर गई है और और भाई की शादी है। कमला देवी ने तुरंत पलटते हुए बोला, नहीं, मैं तो बता रही हूँ कि अगर सिलाई आती है तो अपने घर में ही कपड़े सिल के आदमी पहन सकता है। प्रीति चुपचाप सुनकर चली गई। कुछ दिन बाद कमला देवी की सहेली घर सहेलियाँ घर पे आई। दोनों सहेलियाँ आपस में खूब हंस हंस कर बातें कर रही थी और अपने बचपन की यादें को जवानी की यादें और बुढ़ापे के किस्से सुना रही थी। तभी प्रीति दोनों के लिए नाश्ता लाई और प्रीति ने वहीं पर बैठ गई। कमला देवी की सहेली ने प्रीति से पूछा, शादी को एक साल हो गए हैं, घर कैसा लग रहा है? अब तो कामों की जिम्मेवारी कम हो गई होगी। कमला देवी बोली, इससे जितना हो सकता है उतना करती है, मेरी तरफ से तो कोई जिम्मेवारी नहीं है। मैं तो कहती हूँ कि जितना हो सके उतना ही करो, वरना छोड़ दो, मैं करने के लिए बैठी हूँ ना। प्रीति यह सुनकर अपनी सासू माँ का मुँह ताकने लगती है। कमला देवी की सहेली के जाने के बाद सासू माँ बोली, इसकी दोनों बहुएं बहुत ही लायक है, बहुत ही समझदार है, पूरे घर की जिम्मेवारी अपने घर पर ले रखी है और इसे पूरी जिम्मेवारी से मुक्त कर रखा है। घर में बैठे बैठे खाना देती है, पानी देती है और देखने में भी बहुत सुंदर है, सर्व गुण गुण संपन्न घर की भी है, पर घमंड जरा सा भी नहीं है। खाना भी खुद बनाती है, कपड़े भी खुद धोती है और सास ससुर के हाथों हाथ सामान देती है। प्रीति की यह सहन शक्ति खत्म हो गई।
हैं कि उसकी बहू यह करती है, उसकी बहू वह करती है, मौसी जी की बहू यह करती है, चाचा जी की बहू वह करती है, पर आपकी बहू क्या करती है? आपने कभी वह देखने की कोशिश की है? सिर्फ आपकी बहू कुछ नहीं करती है, आपको सिर्फ मेरे में कमियाँ ही नज़र आती है। मैं आपकी अपनी माँ की तरह सेवा करती हूँ, पर आपने कभी मुझे बेटी के रूप में नहीं देखा। मम्मी जी, आप मुझे बेटी ना सही, कम से कम मुझे बहू के रूप में तो देख लें। मैं क्या करती हूँ, क्या नहीं करती हूँ, यह भी तो देखिए मम्मी जी। दूर के ढोल सुहावने होते हैं, सब में कमियाँ होती है। मैं आपकी और चाचा जी की फ़ोन पर बात सुनी, वह अपनी बहू की कितनी बुराइयाँ कर रहे थे। इस घर में आए हुए मुझे एक साल हुए हुए तो क्या हुआ, धीरे धीरे एडजस्ट कर रही हूँ, सीख रही हूँ। कमला देवी अवाक होकर सब सुन रही थी। दोस्तों, मैं यह सास को नीचा दिख दोस्तों मैं यहाँ सास को नीचा दिखाना और बहू को ऊँचा नहीं दिखा रही हूँ। हमारे समाज में बहू की तुलना हमेशा रिश्तेदारों की बहू से की जाती है, जो कि सही नहीं है। हर घर की अलग अलग नियम होता है। अपने घर की बहू को घर के रीति रिवाज बताइए और उसकी तुलना किसी के बहू से ना करें, क्योंकि आपकी बहू आपकी ही रहेगी।
प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। Thanks for watching.